अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, हिंदू धर्म में प्रत्येक देवी देवता का अपना एक स्थान और महत्व होता है। लेकिन कुछ देवी देवता ऐसे हैं जिनकी कृपा पाने के लिए भक्त कुछ भी करने को तैयार है। वो भक्त के कर्मों से खुश होकर बस एक बार वरदान दे दे, यही भक्तों की कामना रहती है। माँ लक्ष्मी का महत्व कुछ ऐसा ही है। धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा पाना हर किसी का स्वप्न है, क्योंकि एक बार जब वो अपने भक्त को आशीर्वाद दे देती है तो उसे भविष्य में कंगाली का सामना नहीं करना पड़ता। शास्त्र में महालक्ष्मी की कृपा पाने के विभिन्न उपाय दर्ज हैं। माँ लक्ष्मी को किस मंत्र, किस उपाय और किस प्रकार के कर्मों से खुश किया जा सकता है, ये सभी बातें हमारे शास्त्रों में बताई गई हैं। देवी लक्ष्मी के केवल मंत्र ही नहीं, बल्कि उनके श्रृंगार के सामान और उनके विभिन्न आभूषणों को भी पूजनीय माना जाता है। माँ देवी द्वारा धारण किए गए सिंदूर को पवित्र माना जाता है। उनके पद चिन्ह की पूजा की जाती है। कहते हैं कि जिस घर के मंदिर में माँ लक्ष्मी के पद चिन्हों की नियमित पूजा होती है, वहाँ धन का वास ज़रूर होता है। घर को आर्थिक रूप से नज़र ना लगे, इसके लिए लोग घर के दरवाजे पर माँ लक्ष्मी का चरण चिन्ह बनवाते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये पद चिन्ह घर पर कोई आर्थिक संकट नहीं आने देते। मान्यता है कि माँ लक्ष्मी जिस घर में शुभ चिन्हों को अंकित देखती है, उस घर में निवास करती है और दरिद्रता उस घर से सदा सदा के लिए विदा ले लेती है। आज हम आपको ज्योतिष शास्त्र में बताया गया माँ लक्ष्मी का एक उपाय बताएँगे जो घर को आर्थिक रूप से दुरुस्त भी बनाएगा और भविष्य में कभी कंगाली का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार लक्ष्मी के चरण चिन्हों से अशुभ ग्रह का बुरा प्रभाव भी कम होता है। वास्तुशास्त्री भी इसे बहुत शुभ मानते हैं। महालक्ष्मी के चरण चिन्ह फर्श पर दरवाजे के बाहर की ओर बनाने चाहिए, लेकिन कैसे बनाएँ महालक्ष्मी के चरण चिन्ह और इसे बनाते हुए किन बातों का ध्यान रखें, चलिए जानते हैं। अगर आपको स्वयं अपने हाथों से पद चिन्ह बनाने ना आए तो बाजार से बने बनाए लक्ष्मी चरण चिन्ह स्टिकर ले आएँ और इन्हें घर के दरवाजे के बाहरी ओर लगा दें ताकि घर में आने वाले सदस्यों की इस पर नजर पड़े। ऐसा माना जाता है कि महालक्ष्मी को लाल रंग बहुत प्रिय होता है, अतः कुमकुम से प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में दरवाजे पर माँ लक्ष्मी जी के प्रतीक चरण चिन्ह बनाएँ। मुख्य दरवाजे पर आपको ये चरण चिन्ह बनाने हैं। लाल गुलाब के फूलों से उन्हें सजाएँ। लाल रंग की रंगोली और आलते से भी चरण चिन्ह बनाए जा सकते हैं।
अगर आप उनकी पूजा करें तो उनको लाल रंग की चीजें अर्पित करें, जैसे कि कुमकुम, लाल गुलाब इत्यादि। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और आपके घर स्थायी रूप से वास करेगी। दोस्तों, कपूर मोम की तरह उड़नशील दिव्य वनस्पतिक द्रव्य है। इसे अक्सर आरती के बाद या आरती करते वक्त जलाया जाता है, जिससे वातावरण में सुगंध फैल जाती है और मन और मस्तिष्क को शांति मिलती है। कपूर को संस्कृत में कर्पूर, फारसी में काफूर और अंग्रेजी में कैम्फर कहते हैं। वास्तु और ज्योतिष शास्त्र में भी इसके महत्व और उपयोग के बारे में बताया गया है। कपूर के कई औषधि के रूप में भी फायदे हैं। हम आपको बताएंगे कि कर्पूर या कपूर से आप कैसे संकट मुक्त होकर मालामाल बन सकते हैं और कैसे आप अपने ग्रह और घर को भी बाधा मुक्त रख सकते हैं। दोस्तों, कपूर जलाने की परंपरा प्राचीन समय से चली आ रही है। शास्त्रों के अनुसार देवी देवताओं के समक्ष कपूर जलाने से अक्षय पुण्य प्राप्त होता है। अतः प्रतिदिन सुबह और शाम घर में संध्या वंदन के समय कपूर जरूर जलाएं। पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति के लिए भी कपूर का उपाय आप अपना सकते हैं। कपूर जलाने से देव दोष व पितृदोष का शमन होता है। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि हमें शायद पितृदोष है या काल सर्प दोष है। दरअसल ये राहु और केतु का प्रभाव मात्र है। इन्हें दूर करने के लिए घर के वास्तु को ठीक करें। अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो प्रतिदिन सुबह, शाम और रात्रि को तीन बार घी में भिगोया हुआ कपूर जलाएं। घर के शौचालय और बाथरूम में कपूर की दो दो टिकियां रख दें। बस इतना उपाय ही काफी है। आकस्मिक घटना या दुर्घटना से बचाव के लिए कपूर का ये उपाय कीजिए। आकस्मिक घटना या दुर्घटना का कारण राहु, केतु और शनि होते हैं। इसके अलावा हमारी तंद्रा और क्रोध भी दुर्घटना का कारण बनते हैं। इसके लिए रात्रि में हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद कपूर जलाएं। हालांकि प्रतिदिन सुबह और शाम जिस घर में कपूर जलता रहता है उस घर में किसी भी प्रकार की आकस्मिक घटना और दुर्घटना नहीं होती। रात्रि में सोने से पहले कपूर जलाकर सोना तो और भी फलदायक होता है। दोस्तों, सकारात्मक ऊर्जा और शांति के लिए भी कपूर का उपाय आप अपना सकते हैं। घर में अगर सकारात्मक ऊर्जा और शांति का निर्माण करना है तो प्रतिदिन सुबह और शाम कपूर को घी में भिगोकर जलाएं और संपूर्ण घर में उसकी खुशबू फैलाएं। ऐसा करने से घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाएगी और आपको बुरे सपने भी नहीं आएंगे।
घर में अमन शांति बनी रहेगी। वैज्ञानिक शोधों से ये भी ज्ञात हुआ है कि इसकी सुगंध से जीवाणु, विषाणु आदि बीमारी फैलने वाले जीव नष्ट हो जाते हैं, जिससे वातावरण शुद्ध हो जाता है और बीमारी होने का भय भी नहीं रहता है। दोस्तों, अचानक धन प्राप्ति के लिए आप कपूर का ये उपाय अपना सकते हैं। गुलाब के फूल में कपूर का टुकड़ा रखें। शाम के समय फूल में एक कपूर जला दें और फूल को देवी दुर्गा को चढ़ा दें। इससे आपको अचानक धन मिल सकता है। ये कार्य आप कभी भी शुरू करके कम से कम तिरतालीस दिन तक, यानी कि 43 दिन 43 डेज तक आप करेंगे तो लाभ मिलेगा। ये कार्य नवरात्रों के दौरान करेंगे तो और भी ज्यादा असरकार होगा। वास्तु दोष मिटाने के लिए अगर आप घर के किसी स्थान पर वास्तु दोष निर्मित हो रहा हो तो वहां पर कपूर की दो टिकियाँ रख दें। जब वो टिकियाँ गलकर समाप्त हो जाए तब दूसरी दो टिकियाँ रख दें। इस तरह कपूर को बदलते रहेंगे तो वास्तु दोष निर्मित नहीं होगा। भाग्य चमकाने के लिए पानी में कपूर के तेल की कुछ बूंदों को डालकर नहाएं। ये आपको तरोताजा तो रखेगा ही, साथ ही आपके भाग्य को भी चमकाएगा। अगर इसमें कुछ बूंदें चमेली के तेल की भी डाल दें तो इससे राहु, केतु और शनि का दोष नहीं रहेगा। लेकिन ऐसा सिर्फ शनिवार को ही करें, यानी कि आप चमेली का तेल सिर्फ शनिवार को ही डालें। पति पत्नी के बीच तनाव को दूर करने के लिए भी आप कपूर का उपाय कर सकते हैं। रात को सोते समय पत्नी अपने पति के तकिए के नीचे सिंदूर की एक पुड़िया और पति अपनी पत्नी के तकिए के नीचे कपूर की दो टिकिया रख दे। प्रातः होते ही सिंदूर की पुड़िया घर से बाहर कहीं उचित स्थान पर फेंक दे और कपूर को निकालकर शयन कक्ष में जला दे। अगर ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो प्रतिदिन शयन कक्ष में कपूर जलाएँ और कपूर की दो टिकिया शयन कक्ष में किसी कोने में रख दे। जब वो टिकिया गलकर समाप्त हो जाए तो दूसरी टिकिया रख दें। ये एक बहुत ही अच्छा उपाय है पति पत्नी के बीच के झगड़ों को खत्म करने का, जिससे कि घर में सुख शांति बनी रहे। और दोस्तों, अगर घर में सुख शांति रहेगी तभी घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास होगा, क्योंकि जहाँ कलेश होता है वहाँ माँ लक्ष्मी वास नहीं करती है, रुष्ट होकर चली जाती है। और जहाँ लक्ष्मी जी वास नहीं करती है वहाँ दरिद्रता अपनी जगह बना लेती है। इसलिए अगर आप अपने घर में दरिद्रता को जगह नहीं देना चाहते हैं तो आप अपने घर से ग्रह कलेश को दूर करें। अगर आपको ग्रह कलेश दूर करने के और उपाय चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स में बताएं। हमने इसके ऊपर जो भी वीडियो बनाए हैं हम आपको उन वीडियोस के लिंक देंगे।
तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।